bermuda triangle, ये रहस्य आज का नहीं, सदियों पुराना है। सबसे पहले bermuda triangle के बारे में क्रिस्टोफर कोलंबस ने 1492 में बताया था, जब वो अपनी पहली अटलांटिक सी की यात्रा पे गए थे। उन्होंने देखा कि एक लाइट का बहुत बड़ा गोला पानी में से निकलता है और आसमान में तेजी से गायब हो जाता है। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारी लाइट्स देखी जो उन्हें अचानक से आसमान में दिखती हैं और उसके दूसरे ही पल वो गायब हो जाती हैं। तभी से इस जगह पे एलियन बेस होने की बात कही जा रही है। हालांकि तब इसका नाम bermuda triangle नहीं था, ये नाम इसे विंसेंट गेडिस ने 1964 में दिया, जब उन्होंने bermuda triangle नाम से एक आर्टिकल पब्लिश किया था एर्गोसी मैगजीन में। इसे devils triangle भी कहते हैं, पर तब से bermuda triangle नाम पॉपुलर हो गया। पर bermuda triangle 5 दिसंबर 1945 को ही पॉपुलर हो गया था। इस इंसिडेंट के बाद यूएस नेवी की रूटीन फ्लाइट थी। फ्लाइट 19 में 5 Avenger torpedo flight bomber Florida से फ्लाइट लेते हैं, जिसमें कुल मिला के 14 क्रू मेंबर्स थे। थोड़ी देर में फ्लाइट का कंपास काम करना बंद कर देता है। वो दूसरे प्लेन से कांटेक्ट करते हैं, वहाँ भी सेम हालात थे, वहाँ पे भी कंपास काम नहीं कर रहा था। वो अपने नेवी बेस में कांटेक्ट करते हैं और वहाँ पे इस बात की जानकारी देते हैं। जब उनसे उनकी लोकेशन पूछी जाती है तो सही सही नहीं बता पाते कि उनकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। इसका मतलब है वो अपने रास्ते से भटक गए थे। थोड़ी देर में उनका नेवी बेस से भी कांटेक्ट टूट जाता है और वो प्लेन हरदम के लिए लापता हो जाता है। उसके तुरंत बाद ही यूएस नेवी का दूसरा प्लेन 13 क्रू नंबर लेके उनकी खोज में जाता है और खोज में गए इस विमान का भी संपर्क टूट जाता है और ये विमान भी लापता हो जाता है। और आज तक उन 32 क्रू मेंबर्स और उन प्लेन का कोई अता पता नहीं। ये कोई इकलौती घटना नहीं है, एक के बाद एक घटनाएं होती गई। 75 से ज़्यादा एरोप्लेन्स और 2000 से ज़्यादा ships bermuda triangle में आज तक गायब हो चुके हैं। और कमाल की बात यह है कि आज तक ना किसी जहाज का कोई मलबा मिला, ना ही कोई गायब हुआ इंसान। इन सारी घटनाओं में एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा कॉमन थी वो ये कि कंपास वहाँ पे काम करना बंद कर देता है। कंपास की सुइयां नाचने लगती है और डायरेक्शन नहीं पता चलती है। अचानक से बहुत ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं, हवाएं 270 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने लगती हैं, कभी ना खत्म होने वाली बादलों की सुरंग, और अचानक से इतना कोहरा आ जाता है कि कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो क्या है bermuda triangle में? कोई एलियन बेस या दूसरी दुनिया में जाने का कोई रास्ता या फिर कुछ और? एक एक करके सभी पे बात करते हैं, पर पहले देखते हैं कि bermuda triangle है कहाँ पे। अमेरिका के मायामी से प्यूर्टो रिको और वहाँ से बरमूडा आइलैंड, इसके बीच में ट्रायंगल शेप में करीब 5 लाख स्क्वायर माइल के बीच में फैला हुआ है। अब कहा यह जाता है कि ये एलियन बेस है और यहाँ पे सारे इलेक्ट्रॉनिक्स काम करना बंद कर देते हैं हाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की वजह से, क्योंकि एलियंस नहीं चाहते कि हमें उनके बारे में कुछ पता चले। यहाँ से दूसरी दुनिया में जाने का रास्ता है जिसे एलियंस यूज़ करते हैं। यहाँ पे वर्म होल ओपन होता है, इस वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड इतनी ज़्यादा रहती है। अब आप कहेंगे ये वर्म होल क्या होता है? तो ये स्पेस में ट्रेवल करने के लिए छोटे शॉर्टकट्स होते हैं जो एक गैलेक्सी से दूसरी गैलेक्सी कम टाइम में जाया जा सके। ये एक तरीके से स्पेस को बेंड करके बनाया जाता है। ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, इस पर मैं एक अलग से video बनाऊंगा। वहीं कुछ रिसर्चर्स का ये कहना है कि यहाँ पे हेक्सागन क्लाउड्स हैं जिनकी वजह से ये इंसिडेंट्स इस एरिया में हो रहे हैं। अब आप कहेंगे ये कौन सा बवाल आ गया हेक्सागन क्लाउड्स, इनके बारे में तो कभी नहीं सुना हमने। तो जैसा इसका नाम ही है, ये हेक्सागन शेप के होते हैं और सबसे पहले इनको सैटर्न के ऊपर देखा गया था। जी हाँ, मैं सैटर्न यानी शनि ग्रह की बात कर रहा हूँ। तो अब इनमें होता यह है कि इनमें बहुत तेज हवाएं चलती हैं और वह हवा बाहर से अंदर की तरफ घूमती है। इसमें हवाएं करीब 270 किलोमीटर की स्पीड से चलती हैं और घूमने की वजह से वो लो एयर प्रेशर बना देती है, जिसकी वजह से प्लेन्स उनमें ट्रैप हो जाते हैं और इनसे बाहर नहीं निकल पाते। इसीलिए बहुत सारे पायलट्स ने ये बताया था कि उन्हें टनल जैसी कोई चीज़ दिखती जिसमें उन्हें बादलों का टनल दिखता और जिसमें हवा बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड से चल रही होती है। पर बहुत सारे ships तो तब डूबे जब मौसम बिल्कुल साफ था, कोई भी दिक्कत नहीं थी मौसम में, ना शिप पे कोई प्रॉब्लम थी, पर अचानक से शिप खुद ही धीरे धीरे डूबने लगता है। ऐसा लगता है कि मानो कोई बहुत बड़ी ताकत, कोई बहुत ताकतवर चीज़ शिप को नीचे की तरफ खींच रही है। किसी अदृश्य शक्ति का एहसास होता है जो शिप को अपने आप ही डुबा रही है। इस पर रिसर्चर्स ने कहा bermuda triangle के कुछ एरिया में मीथेन गैस बहुत ज़्यादा है और ये पानी में घुलने की वजह से पानी की डेंसिटी बहुत कम कर देती है। तो जब शिप इन एरिया में पहुंचते हैं तो यहाँ पे पानी की डेंसिटी बहुत कम होती है, तो शिप इनके ऊपर फ्लोट नहीं कर पाते हैं और इसमें अपने आप डूबने लगते हैं। और शिप के वजन की वजह से ऐसा लगता है कि कोई शक्ति इतने बड़े शिप को नीचे की तरफ खींच रही है। वहीं bermuda triangle में समुद्र तल के नीचे बहुत ऊंचे ऊंचे ज्वालामुखी हैं, जिनकी वजह से वहाँ का जो धरातल है वो बहुत ही उबड़ खाबड़ है। इसकी वजह से बहुत ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं जो 50-60 फीट तक ऊंची होती हैं और ज़्यादातर जहाज इन ऊंची लहरों की वजह से ही डूबते हैं। पर एक बहुत ही अजीब घटना हुई जिसका कारण किसी को नहीं समझ में आया और ये सारी थ्योरियां उसके सामने फेल हो गई। 1881 में एलन ऑस्टिन नाम का 210 फीट लंबा जहाज लंदन से न्यूयॉर्क जा रहा था। तभी bermuda triangle के पास में कैप्टन बेकर को एक दूसरा शिप दिखता है। वो उसके पास जाते हैं, पास जाके देखते हैं तो उस शिप पे कोई भी इंसान नहीं दिख रहा होता है। वो शिप की पड़ताल करने के लिए 2 दिन तक वहाँ रुके रहते हैं, पर उनको वहाँ पे कोई भी क्रू मेंबर नज़र नहीं आता। इसके बाद वो डिसाइड करते हैं कि वो शिप पे जाएंगे और खुद जाके देखेंगे कि ये माजरा क्या है। शिप पे जाते हैं तो बिल्कुल हैरान हो जाते हैं। उस शिप की सारी चीज़ें वैसी ही थी जैसी होनी चाहिए, ना उस शिप पे कोई लूटपाट हुई थी ना कुछ, लेकिन उस शिप पे एक भी क्रू मेंबर या एक भी इंसान नहीं था। ये देख के वह हैरान रह गए। तो उन्होंने डिसाइड किया वो इस शिप को भी अपने साथ न्यूयॉर्क लेके जाएंगे। उन्होंने अपने क्रू में से कुछ मेंबर्स को इस शिप पे भेज दिया और उसको बोला फॉलो करने के लिए, और वो लोग न्यूयॉर्क के लिए निकल गए। 2 दिन तक ये कारवां चलता रहा। 2 दिन के बाद अचानक से तूफान आता है। तूफान में दोनों शिप फिर से बिछड़ जाते हैं। इसके बाद उस शिप को वापस ढूंढा जाता है और जब वो शिप मिलता है तो बिल्कुल सही सलामत हालत में होता है। पर जब वो शिप पे जाके देखते हैं तो उस शिप के क्रू मेंबर्स गायब हो चुके होते हैं। उन क्रू मेंबर्स का कोई अता पता नहीं होता। वो लोग बहुत परेशान होते हैं, क्रू मेंबर्स को ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं होता, सिर्फ वो शिप होता है और शिप बिल्कुल सही सलामत हालत में होता है। ये देख के कैप्टन बेकर बहुत हैरान हो जाते हैं, लेकिन वो फिर से 2-3 क्रू मेंबर्स को शिप पे भेज देते हैं और अपनी न्यूयॉर्क यात्रा के लिए निकल जाते हैं।
लेकिन दो दिन के बाद यही इंसिडेंट फिर से होता है, फिर से तूफान आता है, फिर से वो शिप गायब हो जाता है और उसको ये लोग जब फिर ढूंढते हैं फिर से उससे क्रू मेंबर गायब हो जाते हैं। ये देख के उस शिप पे बचे हुए लोगों की हालत ख़राब हो जाती है। वो समझ नहीं पाते ये क्या है और ये क्या हो रहा है। उन सबको लगता है ये शिप भूतिया है और वो लोग उसको छोड़ के वहाँ से भागते हैं। ये कुछ ऐसे रहस्य हैं जो bermuda triangle आज भी अपने अंदर समेटे हुए है। किसी के पास भी इन बातों का कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है कि वहाँ पे लोग कहाँ गायब हो जाते हैं। आज तक किसी की डेड बॉडी तक नहीं मिली है। इतने बड़े बड़े शिप गायब हो गए, इतने प्लेन्स गायब हो गए, किसी का कोई मलबा तक नहीं मिला है। आखिर वो सब जाते कहाँ पे? बहुत सारे लोग बोलते हैं bermuda triangle काल्पनिक है, ये सिर्फ काल्पनिक कथाएं हैं, ये सिर्फ स्टोरियां हैं जिनको प्रूव नहीं किया जा सकता। पर बात यह है कि हजारों की संख्या में स्टोरियां बन कैसे गई? एक ही जगह एक ही चीज़ के ऊपर इतने सारे लोग सेम स्टोरियां कैसे बना ले रहे हैं? और दुनिया में इतनी जगह इतने हज़ारों जहाज एक ही जगह पर जाके क्यों डूब जाते हैं? आपको क्या लगता है bermuda triangle में क्या है? क्यों वहाँ से ships और प्लेन गायब हो जाते हैं? कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूँ इस video से आपको कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी। ऐसे ही और video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हूं विशाल तिवारी, आप देख रहे थे Gyanofy. देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।